नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. मैं हूं चांद कुमार। दोस्तों आज हम बात करेंगे उन directive principles of state policy की जो कि महात्मा गांधी की फिलॉसफी से प्रेरित हैं, जो कि हमारे देश को महात्मा गांधी के सपनों के भारत की तरफ लेकर जाती हैं। मुझे उम्मीद है कि ये सेशन आपको काफी पसंद आएगा एंड काफी कुछ नया सीखने को मिलेगा। चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस सेशन से। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप ये जो दोनों चैनल स्क्रीन पे देख रहे हैं, इन दोनों चैनल्स पे डेली बेसिस पे आपके लिए यूपीएससी से जुड़ा हुआ काफी सारा रेलेवेंट कंटेंट भेजा जाता है। आप इन चैनल्स को ज्वाइन करके उस कंटेंट का लाभ उठा सकते हैं। बात करते हैं महात्मा गांधी की। देखिए हम सब जानते हैं कि महात्मा गांधी ने काफी लंबा संघर्ष हमारे देश को आजाद कराने के लिए लड़ा। ऐसे में हमें देखने को मिलता है कि उन्होंने मुख्य रूप से तीन स्पेशल मूवमेंट्स में भाग लिया, जिसमें हम नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, फिर civil disobedience movement and ultimately quit India movement देखते हैं। ऐसे में हमें देखने को मिलता है कि ये जो तीनों मूवमेंट्स थी, ये मूवमेंट्स एंड इनके बीच के जो टाइम है, इसको भी महात्मा गांधी ने प्रोडक्टिवली यूज किया। ये जो इनकी स्ट्रेटेजी थी कि एक स्ट्रगल, फिर थोड़ा टाइम पीस, फिर स्ट्रगल, फिर पीस, फिर स्ट्रगल, इसे एस टी एस यानी कि स्ट्रगल, ट्रूस एंड स्ट्रगल की स्ट्रेटेजी के नाम से जाना जाता है। सो, एनसीएम हुआ, एनसीएम के बाद थोड़ा सा कुछ वर्षों का ऐसा टाइम आ गया जहां पे महात्मा गांधी ने विलेज रिकंस्ट्रक्शन को अपना टाइम दिया एंड फिर हमें देखने को मिलता है कि सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट आता है। नाउ ये जो विलेज रिकंस्ट्रक्शन प्रोग्राम्स यहाँ पे महात्मा गांधी के द्वारा चलाए गए, इन पीरियड्स में महात्मा गांधी ने बहुत सारी ऐसी एक्टिविटीज को कैरी ऑन किया जहां पे उन्होंने ना केवल विलेजेस के लिए बल्कि बैकवर्ड क्लासेस के लिए यहाँ पे बहुत सारा काम किया, विमेन एम्पावरमेंट के लिए काम किया, रिमूवेबल, रिमूवल ऑफ अनटचेबिलिटी के लिए उन्होंने काफी सारा काम किया। यही वो आइडियाज थे जो कि अल्टीमेटली हमने डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में भी अपने, अ, कॉन्स्टिट्यूशन में उनको हमने जगह दी एंड जो कि आज हम देखने वाले हैं। चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले कुछ आइडियाज की जो कि महात्मा गांधी से प्रेरित आइडियाज हैं। आर्टिकल 40 की हम बात करते हैं which talks about organisation of village panchayat. क्या कहता है? The state shall take steps to organise village panchayat and endow them with such powers and authority as may be necessary to enable them to function as a unit of self government. क्या कहा गया कि सबसे पहले तो स्टेट की यह जिम्मेवारी है कि स्टेट ऑर्गेनाइज करेगी किस चीज को, सेल्फ, अ, विलेज पंचायत को। हम सब जानते हैं कि जब हमारा देश आजाद हुआ था तब केवल दो टीयर्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन थे गवर्नेंस से, पहला था सेंटर, दूसरा था स्टेट। लोकल गवर्नमेंट की ज्यादा यहाँ पे बातचीत नहीं थी। Early nine, I mean late nineteen fifties में सबसे पहले पंचायत की इंट्रोडक्शन करने की कोशिश की गई। उसके बाद बहुत सारी कमिटीज आती हैं एंड अल्टीमेटली हमें देखने को मिलता है कि seventy third and seventy fourth amendment act आते हैं जिनके द्वारा लोकल बॉडीज को लाया गया। बट यहां पर ये जो लोकल बॉडीज को लाया गया, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट भी की गई, उसकी नींव जो है वो आर्टिकल 40 में हमें देखने को मिलती है। और यहाँ पे कहा गया कि भाई सबसे पहले तो पंचायतों को बनाने की प्रक्रिया की जाएगी एंड दूसरा सिर्फ बनाना नहीं है, बनाने के साथ साथ उन्हें इस तरह से पावर एंड अथॉरिटी भी देनी है जो कि उन्हें इनेबल करे to be the units of self government. So basically उनको इंपॉर्टेंट पावर्स भी देनी है ताकि वो सेल्फ गवर्नमेंट के मॉडल्स बनकर निकल सकें। तो आर्टिकल 40 हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। अब महात्मा गांधी का ये मानना था कि हर जो विलेज पंचायत है वो सेल्फ रिपब्लिक होनी चाहिए, विलेज रिपब्लिक होनी चाहिए। He was a great believer of decentralisation of power. उन्हें लगता था कि जो जो मॉडल ऑफ विलेज है वो सेंटर ऑफ पावर होने चाहिए, राइट। सो वो उनका ऐसा मानना था। तो उन्होंने लिखा भी that democracy becomes an impossible thing until the power is shared by all, but let not democracy degenerate into mobocracy. So he tries to create a balance here. आप एक तरफ तो देखते हैं कि भाई बैलेंस कैसे बना रहे हैं, कहते हैं जी पावर सबके साथ शेयर होनी चाहिए, लेकिन पावर सबके साथ शेयर होने का मतलब ये नहीं है कि आप मोबोक्रेसी पे उतर आए। पावर इस तरीके से शेयर होनी चाहिए कि इंस्टीट्यूशनल फॉर्म में पावर शेयर होना जरूरी है। आर्टिकल 43 क्या कहता है, कहते हैं जी the state shall endeavour to promote cottage industries on an individual और cooperative basis in rural area. So cottage industries की यहाँ पे बात की गई है। कॉटेज इंडस्ट्रीज का मतलब क्या है, हम सब जानते हैं कि कॉटेज इंडस्ट्री एक ऐसी इंडस्ट्री होती है which is labour intensive industry, जहाँ पर एक फैमिली यूनिट जो है वो मिलकर एक प्रोडक्ट को बनाती है। तो इनिशियली हमें देखने को भी मिलता है कि हम अगर एंशिएंट इंडिया की बात करें, मिडिवल इंडिया की बात करें, प्रोडक्शन इसी मॉडल पर होती थी जहाँ पर फैमिली जो है वो प्रोडक्ट्स को बनाया करती थी। धीरे धीरे हमें देखने को मिलता है कि अर्बनाइजेशन होता है, इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन आती है, तो कॉटेज, कॉटेज इंडस्ट्री जो वो एक तरह से खत्म हो जाती है। <coughs> सॉरी, तो कॉटेज इंडस्ट्री एक तरह से खत्म हो जाती है, बट इसे प्रमोट करने की बात की गई है। अगेन इसका जो मेन पर्पस है वो वही है कि जो विलेजेस हैं, विलेजेस इंडिपेंडेंट यूनिट्स बने अपने आप में, सेल्फ रिलायंट बने, सेल्फ डिपेंडेंट बने, एंड विलेजेस की जो फैमिलीज हैं उन्हें बाहर ना जाना पड़े, उन्हें घर में ही एम्प्लॉयमेंट मिले, घर पे ही वो अपनी प्रोडक्शन करें। तो वो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है। कहते हैं जी it's generally a small and often informally organised industry. So ये यहाँ पर महात्मा गांधी बनाने के लिए कहते थे। तो यहाँ पर जैसे मैंने आपको बताया कि he had firm belief in labour intensive industry, जो कि आज की डेट में आप कह सकते हैं कि कुछ हद तक यहाँ पर थोड़ी सी सिचुएशन ऐसी हो गई है कि लेबर इंटेंसिव की जगह टेक्नोलॉजिकल इंटेंसिव इंडस्ट्रीज ज्यादा आती जा रही हैं, जिसकी वजह से अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम भी हमें देखने को मिलती है। इनका जो आइडिया था वो स्वदेशी को प्रमोट करने का था, सेल्फ रिलायंस को प्रमोट करने का था। इसीलिए हमें देखने को मिलता है कि महात्मा गांधी ने खादी के ऊपर बहुत जोर दिया। Khadi is not a product in itself, khadi एक सिंबल भी है, एंड उसके लिए महात्मा गांधी ने लिखा भी कि भाई खादी को आप सिर्फ प्रोडक्ट के रूप में मत दो, खादी को आप एक इम्प्लीकेशंस को देखो खादी से जुड़ी हुई।
कहते हैं जी खादी जो है वो स्वदेशी का प्रतीक है। खादी जो है determination to find all necessities of life in India है। तो जब हम खादी की बात करते हैं, हम सिर्फ और सिर्फ एक प्रोडक्ट की बात नहीं कर रहे हैं, हम स्वदेशी को प्रमोट करने की बात कर रहे हैं, हम उस सिचुएशन तक पहुँचने की बात कर रहे हैं जहाँ पर हम सारी जो हमारी नेसेसिटीज हैं, हमारी जरूरतें हैं, वो भारत में पूरी करने की बात कर रहे हैं। कहते हैं जी that too through labour and intellect of the villagers. And वो भी कैसे? कहता है जी विलेजर्स की लेबर के थ्रू, विलेजर्स की इंटेलिजेंस के थ्रू। कहते हैं जी in order to promote cottage industries हमें देखने को मिलता है कि भारत में कई सारे कदम उठाए गए हैं, जैसे कि विलेज इंडस्ट्रीज बोर्ड है, Khadi and village industries commission है, ऑल इंडिया हैंडीक्राफ्ट बोर्ड है, स्किल, सिल्क बोर्ड है, ये सारी चीजें बनाई गई हैं भारत में। 46 की बात करते हैं, promotion of educational and economic interest of scheduled caste, scheduled tribes and other weaker sections. हमें देखने को मिलता है कि गांधी जी ने कॉन्सेप्ट दिया अंत्योदय का, अन टू द लास्ट का जो कॉन्सेप्ट है उनका, अंत्योदय का जो कॉन्सेप्ट है वो कहते हैं कि जो सीढ़ी के आखिरी पड़ाव पर खड़ा व्यक्ति है, जब तक वो डेवलप नहीं हो जाता, उसकी डेवलपमेंट या उसकी ग्रोथ नहीं हो जाती, हम ये नहीं मान सकते कि हमारा देश ग्रो हो रहा है। इसीलिए उन्होंने क्या कहा कि scheduled caste, scheduled tribes and other weaker sections की एजुकेशन एंड इकोनॉमिक इंटरेस्ट को प्रमोट करना होगा सरकार को। तो उन्होंने क्या लिखा, हमें 46 में क्या देखने को मिलता है, कहते हैं जी the state shall promote the with special care the educational and economic interest of weaker sections of people and in particular of scheduled caste, scheduled tribes, and shall protect them from social injustice and all forms of exploitation. Now all form of exploitation की हमने यहाँ पे बात की जो है, इसमें कुछ राइट्स तो हमारे फंडामेंटल राइट्स ही हो गए, जैसे अनटचेबिलिटी की प्रोटेक्शन हमें मिल रही है, चाइल्ड लेबर से प्रोटेक्शन हमें मिल रही है, इस तरह से हमें और भी बहुत सारे वहाँ पर बॉन्डेड लेबर से प्रोटेक्शन देखने को मिल रही है। सो, वहाँ पर हमने मोस्टली जो एक्सप्लॉयटेशन के कारण है वो वहाँ पर जो टेंजिबल एक्सप्लॉयटेशन है उसे हमने कवर करने की कोशिश की है, फंडामेंटल राइट ही बना दिया। But then there are some other forms of exploitation, like आपने अपने जो प्रोडक्ट्स मार्केट में बेचे, आपको उसका फेयर वेज या फेयर रिटर्न रेम्यूनरेशन ना मिलना, वो भी एक kind of I mean exploitation है। सो, हर तरह की एक्सप्लॉयटेशन जो वीकर सेक्शन की है उसे रोकने की यहाँ पे बात की जा रही है, सोशल इनजस्टिस को यहाँ पर दूर करने की बात की जा रही है। आर्टिकल 46 में मैंने आपको बताया कि जैसे मैं, I mean अंत्योदय का कॉन्सेप्ट मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। 47, duty of the state to raise the level of nutrition and the standard of living to improve public health. अब देखिए महात्मा गांधी का भी ये आइडिया था कि भाई जो लोग हैं उन्हें खाना जब तक नहीं मिलेगा बाकी सारी उम्मीदें आप उनसे नहीं कर सकते। एंड वही चीज यहाँ पर हमें देखने को मिलती है कि प्राइमरी आई मीन जो प्रिएम्प्टिव हेल्थ है उसके ऊपर भी हमें ध्यान देना है, एंड अदर हेल्थ फैसिलिटीज जो है, क्यूरेटिव हेल्थ फैसिलिटीज जो है उसके ऊपर भी हमें ध्यान देना है। सो यहाँ पर दोनों की बात की गई है। Raising the level of nutrition basically क्या है कि जो प्रिवेंटिव हेल्थ है उसके ऊपर हमें ध्यान देना है, बच्चों की सुरक्षा, बच्चों को न्यूट्रिशनल फूड देना। अभी आप देखिए फूड की फोर्टिफिकेशन का कॉन्सेप्ट है, आंगनवाड़ी का कॉन्सेप्ट है, मिड डे मील का कॉन्सेप्ट है। इसमें बहुत ज्यादा ध्यान दिया जाता है कि बच्चों को एज अप्रोप्रिएट खाना मिले, उनकी रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से खाना मिले, and standards of living of people and the improvement of public health as amongst its primary duties. In particularly, the state shall endeavor to bring about prohibition of the consumption except for medicinal purposes of intoxicating drinks and the drugs which are injurious to health. So again, ये भी हमें देखने को मिलता है कि कई सारी स्टेट्स हैं जैसे गुजरात हो गया और बिहार हो गया, जहां पर अभी liquor consumption is prohibited, but ये यहाँ पर 47 में हमें देखने को मिलता है कि ये उसको आई मीन जो 47 में दिया गया प्रिंसिपल है उसे इंप्लीमेंट करने की कोशिश की जा रही है स्टेट्स के द्वारा। आखिरी जो हमें आज प्रिंसिपल डिस्कस करना है that is 48। आर्टिकल 48 में क्या कहा गया है, organisation of agriculture and animal husbandry. इसमें कहा गया that the state shall endeavour to organise agricultural and animal husbandry on the modern and scientific lines and shall in particularly take steps for preserving and improving the breeds, prohibiting the slaughter of cows and calves and other milch and draught cattle. So basically हमें समझना होगा, यहां पर दो तीन चीजों को समझने की जरूरत है। पहली बात तो ये कि जो हमारी फार्मिंग क्लास है वो काफी हद तक ना केवल एग्रीकल्चरल, आई मीन हमारा जो कन्वेंशनल एग्रीकल्चर है जहां पर हम देखते हैं कि फूड ग्रेन्स या फिर बाकी सारी चीजें उगाई जाती हैं, केवल उसी पे नहीं, हमारी मिल्क इंडस्ट्री पे भी दे आर डिपेंडेंट, राइट, हमारी एनिमल हस्बेंड्री पे भी दे आर डिपेंडेंट। सो कहीं ना कहीं उसके इंटरेस्ट में भी ये बात कर रहे हैं कि हमारा जो फार्मिंग क्लास है उनके इंटरेस्ट यहाँ पे बचेंगे कि अगर हम ऑर्गेनाइज करेंगे एग्रीकल्चर को एंड एनिमल हस्बेंड्री को on modern and scientific lines, जिसके लिए हमें देखने को मिलता है कि गवर्नमेंट के द्वारा काफी सारे इंस्टीट्यूशंस बनाए गए हैं, काफी सारे लॉज एंड पॉलिसीज लाई गई हैं। और दूसरा यहाँ पर जो है काउ स्लॉटर को रोकने की बात की गई है, काउस के स्लॉटर को रोकने की बात की गई है and other milch animals and draught cattle को रोकने की बात की गई है। यहां पर एक चीज को समझकर चलती है, जो ऐसे जानवर होते हैं जो हमें मिल्क प्रोवाइड करते हैं उन्हें आप स्लॉटर नहीं करने के लिए बोल रहे हैं, काउ को स्लॉटर नहीं करने के लिए बोल रहे हैं, खास करके हमारी जो इंडिजिनस ब्रीड्स हैं उनके स्लॉटर को रोकने की बात कर रहे हैं because of the properties of the milk of those cattle, right. And दूसरा ड्रॉट एनिमल्स, ड्रॉट एनिमल्स एक समय ऐसा रहा जहां पर हमें देखने को मिलता है क्योंकि उस समय ट्रैक्टर्स वगैरह की टेक्नोलॉजी इतनी खास नहीं थी, तो ये जो एनिमल्स हैं ये एग्रीकल्चर में हमारी मदद करते थे, एग्रीकल्चर को प्रमोट करने में हमारी मदद थे, खास करके खेती करने के लिए जो हल जो जोतने की जो हमारी प्रक्रिया रहती है उसमें काफी हेल्प करते थे। सो इसलिए इसको यहाँ पर उन्होंने ड्रॉट को, एनिमल को बचाने की उन्होंने अपील की थी एंड वही हमें आर्टिकल 40 में देखने को मिलता है। सो ये थे कुछ प्रिंसिपल जो कि महात्मा गांधी से इंस्पायर्ड प्रिंसिपल्स हैं जो कि हमें हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में देखने को मिलते हैं। अगले सेशन में और इसी के ऊपर कुछ चर्चा करेंगे, डीपीएसपीस के ऊपर थोड़ी सी और जो हमारी रह गई हैं जो कि लिबरल प्रिंसिपल्स हैं वो हम देखेंगे। आज के सेशन में इतना ही। अगर ये सेशन पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करना ना भूलें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगले सेशन में मिलेंगे। Till then thank you, have a great day ahead.